Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल indian kanoon in hindi में। तो आज की वीडियो में हम senior citizen के साथ हुए धोखे के बारे में और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बारे में बात करेंगे। तो आइए जानते हैं क्या है ये पूरा मामला। इस केस में senior citizen के द्वारा अपने बच्चों में प्रॉपर्टी बांट दी गई, लेकिन उसके बाद senior citizen के द्वारा अपनी प्रॉपर्टी को वापस मांगा गया और ट्रांसफ़र डीड को कैंसिल करवाने की मांग की गई। मामला senior citizen से होते हुए हाई कोर्ट पहुंचा। हाई कोर्ट के बाद ये मामला सुप्रीम कोर्ट में पहुंचा, जहां पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने ये बात क्लियर की कि सेक्शन 23 के तहत senior citizen अपने बच्चों से प्रॉपर्टी वापस ले सकते हैं। इस केस का टाइटल है सुदेश वर्सेस रमती देवी। इस केस में रमती देवी एक senior citizen और विडो है। रमती देवी के द्वारा प्रॉपर्टी अपने बेटे और बेटी को ट्रांसफ़र कर दी जाती है और ये ट्रांसफ़र उसके द्वारा गिफ्ट डीड के द्वारा की जाती है। रमती देवी के द्वारा जो प्रॉपर्टी दी गई वो आउट ऑफ लव और अफेक्शन से दी गई। उसके बाद बच्चों के द्वारा रमती देवी की किसी भी तरह से ना तो देखभाल की जाती है और ना ही उसे मेंटेन किया जाता है। रमती देवी ने senior citizen act section 23 के तहत एक एप्लीकेशन फाइल की कि मुझे गिफ्ट डीड को कैंसिल करवाना है और मुझे प्रॉपर्टी वापस दिलाई जाए। ये केस senior citizen tribunal में चलता है और जो एप्लीकेशन रमती देवी के द्वारा दी जाती है, senior citizen tribunal के द्वारा उसे अलाउ कर दिया जाता है और गिफ्ट डीड कैंसिल कर दी जाती है। उसके बाद रमती देवी की बेटी के द्वारा इस ऑर्डर को हाई कोर्ट में चैलेंज किया जाता है। इसमें बेटी का कहना था कि उसे प्रॉपर्टी गिफ्ट डीड के द्वारा दी गई है और गिफ्ट डीड में किसी भी तरह से कंडीशन नहीं है कि प्रॉपर्टी मिलने के बाद उसे माँ को मेंटेन करना पड़ेगा। ऐसे में हाई कोर्ट के द्वारा बेटी की इस अपील को खारिज कर दिया गया। इसके बाद बेटी पहुंचती है माननीय सुप्रीम कोर्ट के पास। सुप्रीम कोर्ट के द्वारा मामले को गहराई से देखा जाता है तो ये कहा जाता है कि senior citizen अपनी दी हुई प्रॉपर्टी वापस लेना चाहते हैं, तब उन्हें दो कंडीशंस पूरी करनी होंगी। पहली तो ये कि अगर senior citizen इस कंडीशन पर अपनी प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र कर रहे हैं कि बच्चे उन्हें बाद में मेंटेन करेंगे, तब प्रॉपर्टी ट्रांसफ़र करते समय ट्रांसफ़र डीड या कोई भी डीड हो उसमें ये कंडीशन लिखवाना अनिवार्य है। दूसरी कंडीशन ये कि senior citizen के द्वारा अगर डीड भी बना दी जाती है, कंडीशन भी उसमें मेंशन कर दी जाती है, उसके बाद भी यदि बेटा या बेटी उन्हें मेंटेन नहीं करते तभी senior citizen act section 23 के तहत आप एप्लीकेशन दे सकते हैं और ट्रांसफ़र डीड को नल एंड वॉइड डिक्लेयर करवा सकते हैं।
इस केस में ऐसी कोई भी कंडीशन रमती देवी के द्वारा मेंशन नहीं की गई थी। तो ऐसे में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि रमती देवी ना तो अपने बच्चों से प्रॉपर्टी वापस ले सकती है और ना ही उस गिफ्ट डीड को नल एंड वॉइड डिक्लेयर करवा सकती है। इस जजमेंट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां पर जाकर आप इसे डाउनलोड करके पढ़ भी सकते हैं। तो आई होप दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।